बुविनेश्वर कुमार दा किंग आफ स्विंग काफी लंबे समय से टीम से बाहर हैं उनके फैंस बेसबरी से उनकी वापसी का इंतजार कर रहे हैं लेकिन पिछले दिनों बुवी ने कुछ ऐसे संकेत दिये हैं जो एक बड़ा सवाल खड़ा करते हैं कि क्या बुवी इंट स्टाग्राम प्रोफाइल का बायो इंडियन क्रिकेटर से बदल कर सिर्फ इंडियन ही कर दिया था जिसे देखकर उनके फैंस ऐसे रियक्शन दे रहे हैं कि क्या बुवी इंटरनेशनल क्रिकेट से दूर जा रहे हैं हाला कि देखने वाली बात यह भी है कि अगर हम उनके दूसरे शोशल मीडिया अकाउंट्स पर नज़र डालें यानि की ट्विटर पर तो अभी भी उनका बायो इंडियन क्रिकेटर नाम से ही मेंशन है भुवी ने इस साल IPL में काफी शांदार प्रदर्शन किया था लेकिन वह इंटरनेशनल क्रिकेट टीम में जगा बनाने में असफल रहे उन्होंने अपना आखरी मैच नवेंबर 2022 में न्यूजी लेंड के खिला था उसके बाद से भारते मैनेजमेंट ने भुवी से दूरिया बनानी शुरू कर दी भुवी के आखरों पर नजर डालें तो भुवी ने 121 वंडे मैचों में कुल 141 विकेट लिये हैं तो 2020 मैचेज में उन्होंने 87 मैच खेले और 90 विकेट अपने नाम किये वैसे तो भुवी टेस्ट क्रिकेट से साल 2018 से ही दूर हैं लेकिन उनके टेस्ट क्रिकेट के आखरों पर नजर डालें तो उन्होंने किस मैचों में 63 विकेट हासल किये हैं भुवनेश्वर कुमार के लगाता टीम से बाहर होने की वज़ा से उनके फैंस काफी चिंतित हैं भारती मैनेजमेंट ने भी अर्शदीप सिंग, उमरान मलिक और कुलदीप सेंग जैसे युवा तेज गेनबाजों के उपर निवेश करना शुरू कर दिया है एसे में एक सवाल जरूर खड़ा होता है कि क्या भुवनेश्वर कुमार आप टीम इंडिया की जर्सी में कभी खिलते हुए नजर नहीं आएंगे आपको क्या लगता है अपनी राए कमेंट सेक्शन में जरूर दें